सबसे पहले तो पांच महीने हो गए आपको नया नवेला सांसद बने, आपको बधाई एक बार फिर से।
बहुत बहुत धन्यवाद।
आजमगढ़ में पांच महीनों में क्या हुआ? क्योंकि बड़ी सारी उम्मीदें जब आप 2019 का चुनाव लड़ रहे थे, मैंने गांव में जाकर आपके साथ आपका इंटरव्यू भी किया था। पांच महीने में क्या किया आजमगढ़ के लिए?
मेरा आजमगढ़ बदल रहा है। मैंने कहा था चुनाव में कि अगर आजमगढ़ मुझे सेवक चुनता है तो जैसे मेरा भारत बदल रहा है वैसे आजमगढ़ भी बदलेगा। और ये दावा मैं इसलिए कर रहा था क्योंकि मुझे भरोसा था हमारे पूजनीय प्रधानमंत्री जी पे, हमारे पूजनीय योगी आदित्यनाथ जी पे, कि निश्चित रूप से पूरे देश के लिए अच्छा कर रहे हैं। लेकिन अगर मैं वहाँ रह के और वहाँ की जो चीज़ें हैं वो सरकार तक पहुँचाऊँगा तो विशेष कृपा हो जाएगी और सब कुछ बदलेगा। तो मैं आपको बताना चाहता हूँ आज कि जो सत्तर साल से मांग चल रही थी कि गोरखपुर को, आजमगढ़ को और बनारस को सीधे रेल मार्ग से जोड़ा जाए, वो इन तीन महीनों में हो गया और उसमें हमारे जी वो पास हो गया।
हो गया है।
हाँ, उसके बाद आजमगढ़ में अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डा बन रहा है।
कुशीनगर के बाद अब आजमगढ़ में भी बन रहा है अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डा।
जी, बन रहा है, जिसमें जिसमें जो वहाँ दस-दस विधायक हैं।
हम्म।
ये रेलवे वाला काम तो सच में अनूठा इन्होंने करवा लिया और जीतते सबसे पहले।
हाँ, और उसमें भैया आपकी भी भूमिका है उसमें। जी,
ये आपका मेहनत है, हम लोग तो छोटा सा बस पुश करते हैं।
अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डा बन रहा है। हालांकि जो पार्टी वहाँ पहले से अपना गढ़ बना के रखी थी वो उसका भी विरोध कर रहे हैं, उसको भी चाह रहे हैं कि न बन पाए।
हम्म।
उसके अलावा जितनी सड़कें थी, मतलब 50 साल में पहली बार ऐसा हुआ कि उन सड़कों के मरम्मत के लिए तीन महीने में 50 करोड़ रुपए आ गए। वहाँ एक हरिहरपुर घराना है संगीत का, जहाँ से दुनिया के बहुत प्रसिद्ध कलाकार छन्नूलाल मिश्रा जी थे, पर आजमगढ़ को सिर्फ आतंक के लिए जाना जाता था।
जी।
अब वहाँ पूजनीय महाराज जी ने हरिहरपुर में संगीत विद्यालय दे दिया, पाँच करोड़ रुपए अभी तीन दिन पहले ही आए। तो मेरा आजमगढ़ बदल रहा है। जैसा कि हम लोग कहे थे कि अगर हमको आप सेवक चुनते हैं तो हम कोशिश करेंगे, भाग दौड़ करेंगे। एक आरोप वो लोग का ये था कि ये लोग एक्टर हैं, जीत के भाग जाएंगे।
हम्म।
तो मैं अपने दोनों भाइयों से सीखा था, भागूंगा नहीं। मैंने मुंबई छोड़ दिया और मैं अब आजमगढ़ में ही रहता हूँ।
और अब तो फिल्म सिटी भी बन रही है गोरखपुर में, तो सारी फिल्में, फिल्मों का निर्माण आप लोगों का वही होना है, अब तो ज्यादा दूर भी नहीं जाना है।
गोरखपुर में फिल्म सिटी बन रही है। आपको मैं बताऊं कि, आ, तीन महीने में चार फिल्में तो मैंने आजमगढ़ में कर दिया।
अच्छा।
हर विधानसभा में एक फिल्म की शूटिंग करता हूं और वहीं खेत में ही ऑफिस लग जाता है मेरा।